मेरे आठवें और नौवें भाव के स्वामी शनि ग्यारहवें भाव में नीच राशि में हैं। मैं मिथुन लग्न और चंद्रमा हूँ। यह क्या परिणाम दे सकता है? आठवें और नौवें भाव के स्वामी शनि के साथ मिथुन लग्न के लिए ग्यारहवें भाव में नीच अवस्था में इसका होना अनोखी गतिशीलता लाता है। ग्यारहवें भाव में शनि का नीच होना वित्तीय लाभ, बड़े भाई बहनों और सामाजिक नेटवर्क से संबंधित चुनौतियां पैदा कर सकता है। आपको अपने दीर्घकालिक लक्ष्यों को प्राप्त करने में देरी का अनुभव हो सकता है या networking और गठबंधन बनाने में बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है। आठवें भाव के स्वामी के रूप में नीच शनि विरासत, संयुक्त संसाधनों और जीवन के छिपे हुए पहलुओं के मामलों में अचानक उतार चढ़ाव ला सकता है। समय समय पर स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं या अप्रत्याशित घटनाएं हो सकती हैं, जिससे तनाव या पुरानी स्थितियों से निपटने में अतिरिक्त देखभाल की आवश्यकता होती है। नौवें भाव के स्वामी होने के कारण यहाँ शनि की स्थिति उच्च शिक्षा, विदेश यात्रा या अपने पिता या गुरुओं से लाभ प्राप्त करने में देरी ला सकती है। हालांकि शनि का परिपक्व प्रभाव अक्सर अनुशासन और धैर्य सिखाता है, इसलिए लंबे समय तक दृढ़ता से काम करने से अंततः शुरुआती संघर्षों के बावजूद पुरस्कार मिल सकते हैं। Shani mantra का जाप और शनिवार को दान करने जैसे उपाय शनि के कुछ चुनौतीपूर्ण प्रभावों को कम करने में मदद कर सकते हैं। कृपया अधिक जानकारी के लिए हमारे social media platform को सब्सक्राइब करें।